वेल्कम फ्रेंड्स सभी लोग जुड़ जाएं दस बत चुके हैं और आपकी DLA की कलास शुरू हो चुकी है जैसे कि आप सभी जानते हैं सोमवार और मंगलवार यानि की मंडे और टूजडे को आपकी DLA सिकंड समेस्टर की कलास होती है और बेटनस डे और थर्स डे को आपके थर्ड समेस्टर की कलास होती है तो बिछली कलास में हम लोगों ने अनुपात से सम्मधित कुश्चन और उनके बेसिक कांसेट देखा था समानुपात के बारे में भी आपने पढ़ा था आज हम समानुपात के कुछ आगे कुश्चन करेंगे उसके बाद फिर समानुपात खतम हो जाएगा तब फिर हम लोग अगला चैप्टर पर चलेंगे और जो अफ़तन डेलेट सेकंड समेस्टर की कलास चलती थी आप लोग को मालूब था वो सभी फोर समेस्टर के सलेबस के एकॉर्डिंग था सलेबस आप लोगों ने किसी ने भेजा हुआ था मैंने थ्यार ने दिया था ठीक है तो सिकंड समेस्टर की कलास कल से आपकी फिर से सुरू हुई है नय बैज में यहनिकी मंगलवार से 25 भरवरी से चली आज देखते आगे सवाल आपके सामने जो है इसका उत्तर बहुत से लोगों को आता है जल्दी से आप लोग कंट करिए कौन सा सही है अगर पहला सवाल का A सही है तो आप लोग 1 A लिखे कंट करेंगे अगन D सही है तो 1 D इसी तरह का कंट करेंगे जो नए लोग जोड़े हैं ठीक है आवाज थोड़ा काम आ रही होगी क्योंकि आज स्पीकर कुछ गड़बड है और सवाल देखिएगा क्या है 10, 30, 40 और 90 में कौन सी संख्या जोड़ी जाए कि जो योगफल हो योगफल मतलब जानते हैं जोड़ने पर जो आता है वो समानुपाती हो जाए समानुपाती हमने आपको बताया था क्या होता है अगर आपको नहीं आता तो कमेंट करिएगा पिछली कलास में उसको देख लेजिएगा समानुपाती कब होता है क्यों होता है कैसे गयात करते हैं यह सब बताया था तो देखी इसमें करेंगे क्या जो भी दिया गया है आपको वही लिखना है चार पार्ट होता है řो फार्मचार्ट के लिए मैं दिखाऊ हूं आपको पांच अधूर पार्त साथ पिर समानुपाते 3 अनुपाते 2 देखे चार पार्ट होता समानुपात में ठीक है तो इसमें क्या होता है आप लोग जानते हैं कि पहले और तीसरे पद का गुड़ा करते हैं दूसरे और चौत का ऐसे कुछ करके तो उसको हम बनाते हैं ना बराबर के दूसरे साइड वो ऐसे कर सकते हैं, कैसे, देखिए, इसे आप लोग कैसे करेंगे, क्यों सी संक्या जोड़ी जाए, म Хотलब यही सवाल मेंन, कौन सी संक्या जोड़ी जाए, तो आपको यह तो नहीं पता क्या जोड़ा जाए, तो आप लिख लेंगे इसमें माना यक्स जोड़ा जाए अब यह नहीं जरूरी कि आप एक्स से ही लिखेंगे यह कोई पड़िस से बिचार के नहीं लिखा गया कि एक्स ही लिखेंगे आप इसकी जगह पे कुछ भी लिख सकते हैं मतलब चर्पद होना चाहिए यानि की वैरियबल होना चाहिए एसे लेके जड़ के बीच का कोई भी अच्छारा आप यहां पे लिख सकते हैं तो अगर यक्स मान लेंगे तो कुष्टन फिर से देखिए बार-बार सवाल देखिए ने समझ में आएगा 10, 30, 40 और 90 में कौन सी संख्या जोड़िया है इसका मतलब इस सभी संख्याओं में जोडने को बोला जा रहा तो आप पहले से सुरू करेंगे 10 में अगर हम जोड़ेंगे यक्स तो क्या होगा 10 यक अनुपात का मतलब आप जानते हैं बटे में होता है तो आप इसे ऐसे भी लिख सकते हैं 30 प्लस यक्स अब जो दो पदावर है न ये दूसरे साइड में होगा यानि कीस में भी जोड़ेंगे इस तरह फें तो 30 नहीं होगा ये 40 होगा प्लस यक्स और ये 90 प्लस यक्स यहा देखिए मैंने क्रास मल्डिपल कर लिया आप लोग इसको जाते होंगे जब बीच में बराबर लगा होता है तो इस तरह का गुड़ा किया जाता है कैसे बजपन में आपने पढ़ा होगा अगर कहीं दो बटा साथ पराबर पांस बटा तीन लिखा है तो इसे कैसे हल करते थे पैसे करते थे आइसे लो तीन में तो च्छी साथ का पांच में तो 25 एसे होता था उसी तरह से इसमें भी हमने किया ना यहींकि 90 X का 90 X 10 plus X में गुड़ा किया तो यह कोई 25 तो था नहीं की गुड़ा कर ले 25 हो जाए इसका गुड़ा करना अत्तरा आसान नहीं है तो इस तो अब इसका हम गुडा कर लेंगे आपस में गुडा करना बहुत से लोगों को नहीं आता होगा जिसको नहीं आता वो लो कमेंट करेंगे जीरो लेवल की कलास में देखेंगे काई से इसको करते हैं क्योंकि यह डीरिट की कलास है तो इसमें हम उसको नहीं बताने वाले कि एवन गुड़ा करेंगे आप ध्यांसे देखिएगा 90 का गुड़ा करेंगे या दस में या दस का नबे में आप जानते है एक जीरो यहाँ है एक जीरो यहाँ दोनों जीरो निख लीजिए नव का एक में गुड़ा करेंगी हो जाएगा नव यानि कि 900 हो गया अब आप दस का गुड़ा नबे में क्योंकि अगर आप अपने घर से विलाग करते हैं अगर आपके घर में कोई प्रॉफिट एलास होता है तो उसका प्रभाव आपके उपर भी पड़ेगा है ना तो इसका भी बुड़ा हम इसमें करेंगे तो यह हो जाएगा यह कैसे हुआ अगर नहीं समझ में आएगा तो बत हो गया क्लियर कि अब इसको अगर बहुत बड़ा खीचते हैं तो भी चार पांच लाइन और लगा सकते हैं अगर चोटा करना चाहें तो आप एक स्कॉयर को से काट दीजिए क्यों क्योंकि चिन समान है अब आप लोग कहेंगे यह बेवकूब बना रहे भाई दोनों सब्स होता है काटता है काव कव बराबर के दूसरे साइड एक पारत है इक दूसरे साइड है तब अगर एक साइड होता तो न उत्ता क्यों कि यह एपर इधर आएगा तुस्त मैने सोट भब एक प्रस एक माइनस घटेगा तब भी जीर होगा, या कट जैगा, आगे क्या करेंगे, देखिए जिसमें यक्स लगा है इक तरफ कर लीजी, जिसमें यक्स नहीं लगा उसको दूसरे तरफ कर लीजी, तो यक्स वाला इधर कर लेते हैं, तो यह हो जाएगा दास यक्स, और यह देखी क्या था 90 x था ना है ना देखिए Dr. का इसमें वुआ ह्वा था 900 हो गया यह हुआ था तो 10 x हो गया यह 90 हाँ ठीक है गैक्स है यह इसमें जूड़ेगा कितना हो जाबा 100 x til bonds हो गया 100 x और फिर यह तो कट गया इससे कोई मतलब नहीं अब बराबरत अच्छे नहीं लगाएंगे भी इधर भी X वाला है न तीसे X इसको इधर फैट ले आईए तो क्या हो जाएगा ये तीसे X ठीक ना अब क्या होगा ये बराबर के दूसरे फैट जाएगा कौन सा जो 900 है तो ये हो जाएगा माइनस 900 यहां से X कमान निकाल लेंगे सभी लोग लगभख जानते होंगे कितना आएगा उत्तर जल्दी से करके बताईए देखिए आप लोगों ने ध्यान नहीं दिया होगा इसमें एक मिश्टेक हो रही थी और वो क्या देखिए जब हमने 30 का गुड़ा किया 40 में तो 12 से हो गया और जब 30 का गुड़ा X में किया तो 30 X हो गया लेकिन जब X का गुड़ा 40 में किया तो यह ना 40 X भी तो आएगा और जब X का गुड़ा X में करेंगे तो X स्कुयर होगा आप देखें फेरी सिंपल हो गया इधर फे जो 40 एक से वो भी धर आएगा तो इसके साथ क्या हो गए ये माइनस हो जाएगा 40 याक्स और फिर बराबर लगा के आप लिखेंगे 1200 माइनस 9 ठीक है समझने की कोर्सिस करिएगा बिल्कुल बेसी कांसेप्ट से तो यह हो जाएगा 1200 माइनस 900 यही तो हो रहा था ना आप देखें यह जूड़ जाएगा माइनस माइनस 40 30 कितना होगा 70 और 100 से जब 70 घटाएगे तो 30 आएगा और यह हो जाएगा 30 याक्स बराबर कितना हो जाएगा 9 3 12 होता है ना यानि कि 900 में जब घटाएगे 1200 से तो यह 300 आएगा इस तरह से आप यहाँ लिख सकते हैं इसको मैं अलग लिख देता हूँ 10 आजएगा कैसे देखे इधर 30 याक्स बराबर 300 तो यह याक्स बराबर हो जाएगा 300 बटे 30 काटना बहुत ही आफान है 0 से 0 3 से 30 याक्स बराबर 10 आगया यानि कि अगर जब हम 10 में 10 जोड़ेंगे 30 में 10 40 में 10 और 90 में 10 सब में 10 तर जोड़ेंगे तो जो योगफर आएगा वो आपस में समान उपाती बन जाएगा नोट कर लिजिए सवाल थोड़ा लंबा तो हो गया लेकिन फिर भी समझ में आया होगा ठीक है लिख लीजिए जो लोग स्क्रिन साट लेना चाहें स्क्रिन साट निकाल लीजिए जिससे कि आप नोट्स बना सकें और ये कोई मूबी नहीं चल रही भाई जब भी आप लोग कलास देखें कापी पैनल लेकर के बैठें जिससे सब कुछ समझ में आया और नोट करते जाएं अगर पढ़ना है तो